हर्याना की हर अपडीट के लिए बेल आइकन दबाएं और सब्सक्राइब करें स्टीवी हर्याना नीजूज पर लिखित कानून नहीं बनाया जाता तब तक उनका ये अंदोलन यूहीं लगातार जारी रहेगा अबी तक तो पांसो किसानों का जो जथा है यहां पहुंच चुकी है अलग अपने पने संसाधनों से और यहां का जो हम तो सिंदू बाड़े जाने के लिए निकले हुए थे लेकिन हम को यह हर्याना की सरकार की द्वारा रोग दी गई है तो यहां पलवल पर जो अंसन कर रहे हैं धरना दे रहे हैं सरकार किसानों की परीक्षा लेना चाहती है और अडानी अंबानी जैसे कार्पोरेट के दवाव में आके तीनों कानून वापस लेने के बारे में ना नोकर कर रही है लेकिन हमको पूरा भरोसा है कि इस देश का अंदाता किसान और जिस तरीके से अंदोलन को जन समर्थन मिल रहा है आखरी में सरकार को जोकना पड़ेगा तीनों कानून वापस होंगे प्रदेश में एक तरफ जहां बड़ फुलू की पुस्टी हो गई है वहीं प्रशासन की वोर से लापरवाही भी देखने को मिल रही है जिसका खाम्याजा आम लोगों को भी भूगतना पड़ सकता है